आज हम बनाएंगे ये क्यूट से दिखने वाले कप केक्स और आज के इन कप केक्स को ना हम बिना Eggs और बिना अवन कढ़ाई में बनाएंगे। और अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो बिना मोल्ड स्टील की कटोरी में भी बनाकर दिखाऊंगी मैं इन कप केक्स को। और एक नहीं बल्कि हम तीन अलग-अलग तरीके के साथ इन कप केक्स को बनाएंगे। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और यमी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के इन coffee chocolate cupcakes को बनाने के लिए ना सबसे पहले हमें लेना है आधा कप जितना दूध और एक सॉस पैन में इस दूध को डाल के ना मैं थोड़ा सा इसे गर्म कर रही हूँ। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि गर्म दूध में ना हम थोड़ी सी कॉफ़ी को मिक्स करेंगे। तो जैसे ही आपको लगे कि दूध के साइड से हल्के हल्के बबल्स आने शुरू हो गए हैं, गैस को बंद कर देंगे और इसे एक बोल में डाल देंगे। और अब इस गर्म दूध में सबसे पहले हमें डालनी है कॉफ़ी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे ये ढाई छोटे चम्मच इंस्टेंट Coffee Powder लिया है। आप किसी भी ब्रांड की कॉफ़ी यूज़ कर सकते हो जो भी आप रूटीन में घर में लेते हो। अच्छा, कॉफ़ी की क्वांटिटी आप चाहो तो थोड़ी बढ़ा भी सकते हो अगर आपको इसका फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो। अच्छा, इसे हम मिक्स कर रहे हैं ना तो इतने में दूध जो है ना ये गर्म से थोड़ा गुनगुना भी हो जाएगा। और अब इसी स्टेज के ऊपर साथ में हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच जितना Vinegar यानी कि सिरका। आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हैं। तो बस इसे मिक्स करेंगे। Vinegar डालने से ना ये दूध जो है ये फट जाएगा। आप देख रहे हो हल्के हल्के थक्के बनने भी शुरू हो गए हैं इसमें। तो बस हमें दूध को इस तरह से फाड़ लेना है। तो चलिए अब हम इस दूध को पाँच मिनट के लिए एक साइड पर रख देते हैं और इतने में हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। तो cupcake बनाने के लिए ना या तो आप इस तरीके के cupcake मोल्ड ले सकते हो, सिलिकॉन या फिर एल्यूमिनियम वाले मोल्ड्स मिलते हैं। मेरे पास सिलिकॉन मोल्ड्स हैं, मैं ये यूज़ करती हूँ। और इन सिलिकॉन मोल्ड्स में या फिर एल्यूमिनियम मोल्ड्स में लगाने के लिए ना इस तरीके के पेपर कप्स मिल जाएंगे आपको मार्केट में भी या फिर ऑनलाइन बहुत ईजीली अवेलेबल है। तो इसमें हम सबसे पहले ये पेपर कप्स लगा देंगे तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो जाएगा। अच्छा, अगर आपके पास ऐसा cupcake मोल्ड नहीं है तो आप इन कपकेक्स को चाहो तो किसी भी डिस्पोजेबल ग्लास में भी बना सकते हो। जिस तरीके के चाय कॉफ़ी के कप्स मिलते हैं मार्केट में, इसमें भी आप बना सकते हो, कोई ग्रीस करने की भी ज़रूरत नहीं है। या फिर इस तरीके के ये छोटे पेपर कप्स मिलते हैं, इसमें डायरेक्ट बैटर को डाल के आप इन्हें में भी बेक कर सकते हो। या फिर इन सब ऑप्शंस के अलावा आप चाहो तो घर की जो नॉर्मल रेगुलर स्टील की कटोरी है ना, इसमें भी अपने कपकेक्स को बना सकते हो। और मैं आज आपको स्टील की कटोरी में भी थोड़े से कपकेक्स बनाकर दिखाऊंगी। तो अगर आप भी ये स्टील की कटोरी ले रहे हो तो इसको आपको बस ऑयल से पहले अच्छे से ग्रीस कर लेना है और फिर इसमें बटर पेपर लगाएंगे तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद अब इन कपकेक्स को हम कढ़ाई में बेक करेंगे, जिसके लिए आपको एक मोटे तले की कढ़ाई लेनी है और इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे और एक स्टैंड रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर दस मिनट तक गर्म हो जाने देंगे। और इसके बाद अब ये जो कॉफ़ी और Vinegar वाला दूध हमने एक साइड पर रखा था ना, अब ये भी ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गया है और अभी ये दूध फट गया है तो ये हमारा होममेड बटर Milk बन गया है। तो इसी में अब हम बाकी के Ingredients ऐड कर देंगे, जिसके लिए डालेंगे एक चौथाई कप जितना ऑयल और साथ में इसमें डाल देंगे आधा कप जितनी पिसी हुई चीनी। इन सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये इवनली मिक्स हो जाएंगे।
तो मिक्स करने के बाद अब इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे, जिसमें डालेंगे 1 cup जितना Maida. आप सेम क्वांटिटी गेहूं के आटे की भी ले सकते हैं। और साथ में इसमें डालेंगे 1 छोटा चम्मच जितना Baking Powder और एक चौथाई छोटा चम्मच जाएगा Baking Soda, क्योंकि हमने Vinegar यूज़ किया है। और एक पिंच नमक डाल के इन सारी चीज़ों को हमें छान लेना है। और इसके बाद ना अब हम बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से एक स्पैचुला के साथ इसे कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे। और अभी ये बैटर थोड़ा सा थिक लग रहा है तो एक चौथाई कप दूध मैंने और लिया है इसमें, आप ज़रूरत के अकॉर्डिंग रख सकते हैं इसे। अच्छा, अगर आपको लगे कि आपके बैटर में लम्प्स बन रहे हैं तो आप विस्क यूज़ कर सकते हो इसे मिक्स करने के लिए। बस एक ही डायरेक्शन में चलाइएगा और बिल्कुल हल्के हाथों से। तो मिक्स करने के बाद अब फाइनली हमारा ये बैटर तैयार हो गया है और इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हो आप, एकदम परफेक्ट रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी है ये। तो हमें इस तरीके का बैटर बनाना है। अच्छा, अब बैटर तैयार हो गया है, इसे अभी हमें मोल्ड्स में डालना है। तो सबसे पहले ये cupcake लाइनर्स यानी कि ये cupcake मोल्ड में डालेंगे हम। बैटर को ना कभी भी आपको ओवरफिल नहीं करना है, सिर्फ 2/3 तक ही फिल करिएगा। तो बस इस तरह से थोड़ा बैटर इन मोल्ड्स में डालने के बाद इसे थोड़ा टैप कर लेंगे। तो हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है और इधर अब हमारी ये कढ़ाई भी काफ़ी अच्छे से गर्म है। तो केयरफुली अब हम अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के अब हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट तक। टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो 12-13 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए भी आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है 15 से 20 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक क्लियर आ जाएगी। और इसके बाद अब ये जो बचा हुआ बैटर है ना, इसे मैंने डाल दिया है अपनी इन कटोरियों में। तो बैटर को आधा आधा डिवाइड करके सारा बैटर मैंने इन कटोरियों में डाल दिया है। इसे अच्छे से टैप कर लेंगे। और इसके ऊपर मैं थोड़े से चोको चिप्स डाल रही हूँ, आप थोड़े ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो या फिर प्लेन भी बेक कर सकते हो। अच्छा, इन्हें भी मैं कढ़ाई में ही बेक करके दिखा रही हूँ आपको। तो इसके लिए मैंने उसी तरह से कढ़ाई में थोड़ा नमक डाल के इसको गर्म कर लिया था। अब केयरफुली इन कटोरियों को इस गर्म कढ़ाई में रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के हम इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे तकरीबन 20 से 25 मिनट तक। क्योंकि बैटर ज़्यादा है तो टाइमिंग थोड़ी सी ज़्यादा लगेंगी और टाइमिंग आगे पीछे भी हो सकती है, तो आप एक बार 17-18 मिनट के बाद चेक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले अब हम चेक करेंगे अपने ये मोल्ड वाले कपकेक्स को, जिन्हें रखे हुए मुझे 17 मिनट हुए हैं। वाओ, आप देख रहे हो कि कितना अच्छे से ये फूल गए हैं। सेंटर में जब टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये टूथपिक भी बिल्कुल क्लियर आ रही है। इसका मतलब है कि हमारे कपकेक्स अच्छे से बेक हो गए हैं। तो बस अब इस मोल्ड को निकाल कर हम इन्हें एक रैक के ऊपर रख देंगे और कपकेक्स को पहले अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। और इसके बाद अब ये जो कटोरी वाले कपकेक्स हमने रखे थे ना, इसे रखे हुए मुझे पूरे 25 मिनट हुए हैं और ये भी काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये क्लियर है, इसका मतलब है कि ये भी अच्छे से बेक हो गए हैं। तो बस कटोरी में भी आप बना सकते हो इस तरह से, या फिर मोल्ड में, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। तो बस इन सारे कपकेक्स को हमें अच्छे से पहले ठंडा हो जाने देना है और इतनी देर में हम अपने इन कपकेक्स के लिए आइसिंग बना लेंगे, जिसके लिए मैं यहाँ पर ये हाफ़ कप जितनी Cream ले रही हूँ। ये नॉन डेयरी व्हिपिंग Cream है, आप कोई भी और Cream ले सकते हो जिसमें फ़ैट कंटेंट कम से कम 30% हो।
और कॉफ़ी के साथ ना मैं हल्का सा chocolate फ्लेवर दे रही हूँ इस Cream में, जिसके लिए एक बड़ा चम्मच मैं इसमें Cocoa Powder ऐड कर रही हूँ और साथ में आधा छोटा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ Coffee Powder और एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ इसमें पिसी हुई चीनी। Cocoa Powder डाला है ना तो थोड़ी सी चीनी ऐड कर दीजिएगा, वैसे इस Cream में चीनी ऑलरेडी होती है। तो पहले ड्राई चीज़ों को Cream में थोड़ा मिक्स कर लेंगे और फिर इसे विप करेंगे स्टिफ पीक्स आने तक। अच्छा, मैंने इसमें हल्का सा chocolate फ्लेवर देने के लिए Cocoa Powder ऐड किया है, आप सिर्फ कॉफ़ी फ्लेवर भी दे सकते हो, तो सिर्फ कॉफ़ी डाल दीजिएगा। तो बस Cream में स्टिफ पीक्स बनने लग गई हैं, Cream अच्छे से विप हो गई है। बोल को उल्टा करके जब चेक कर रहे हैं तो ये गिर नहीं रही है, इसका मतलब है कि Cream अच्छे से विप हुई है। तो बस अब हम अपने इन cupcake की आइसिंग करेंगे। तो ये cupcake सब बिल्कुल अच्छे से ठंडे हो गए हैं और अब हम इसकी आइसिंग करेंगे, जिसे मैं आपको दो तरीके से करके दिखाऊंगी। तो आइसिंग के लिए मैंने जो Cream थी ना उसको टू डी नोज़ल के साथ एक पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है। तो आइसिंग के लिए अब हम सबसे पहले प्लेन आइसिंग रख रहे हैं, जिसके लिए आपने coffee cupcakes बनाए हैं और इसके ऊपर हम इस तरह से फ्लावर बना देंगे अपने इस chocolate Cream का। लग रहा ना बहुत ही ज़्यादा यमी। तो या तो आप इस तरीके से अपने cupcake के ऊपर बस Cream को लगा सकते हैं। तो ये तो हुआ हमारा एक तरीका। अब आता है दूसरे तरीके की बारी, जिसके लिए ना हम अपने इन cupcakes के सेंटर में एक सरप्राइज़ फिल करेंगे। तो उसके लिए आप क्या करेंगे कि सेंटर को ना हमें खाली करना है, तो कोई नोज़ल या फिर कोई भी स्कूप या चम्मच ले लीजिए और इसके साथ इस तरह से सेंटर के पोर्शन को हम निकाल लेंगे। तो आप देख रहे हो स्पेस बन गई है, अच्छे से इसे थोड़ा खाली कर लेते हैं। तो एक चम्मच के साथ मैं इसे निकाल रही हूँ। और इस सेंटर स्पेस में ना अब आप चाहो तो कुछ भी फिल कर सकते हो। मेरे पास यहाँ पर ये chocolate ganache था, तो मैं chocolate ganache इसमें फिल कर रही हूँ। Chocolate ganache की रेसिपी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। आप इसमें chocolate सिरप डाल सकते हो, नटेला डाल सकते हो, कोई और स्प्रेड डाल सकते हो, बिस्कॉफ स्प्रेड भी बहुत अच्छा लगता है कॉफ़ी के साथ, तो वो भी ट्राई कर सकते हो। तो इस तरह से इसे फिल करने के बाद अब थोड़ा सा cake का पोर्शन लेके इसके उसके ऊपर रख देंगे और अब इसके ऊपर हम सेम नोज़ल और सेम Cream के साथ थोड़ा सा इस तरह से फ्लावर बना देंगे। अच्छा, एक cupcake को मैं आपको खोल के भी चेक कराती हूँ, इसके साइड का टेक्सचर मैं दिखाना भूल गई थी आपको। तो आप देख रहे हैं कि कितनी परफेक्ट जाली आई है इसमें, इतना सॉफ्ट और स्पॉन्जी है ये cupcakes. तो इस तरह से जब आप अपने cupcakes को सर्व करोगे ना, तो ये वाला जो सरप्राइज़ है, जब ये कोई भी खाएगा या इसको कट करेगा तो सरप्राइज़ की तरह ऊज़ आउट होती है ये chocolate ganache, बहुत टेस्टी लगता है ये। तो आप जैसे चाहो अपने cupcakes को गार्निश कर सकते हो। तो लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा यमी। एंड में थोड़े से चोको चिप्स डाल के मैंने इन्हें गार्निश किया और फाइनली तैयार हो गए हैं हमारे ये coffee chocolate वाले cupcakes. अच्छा, अब इसके बाद ये जो सरप्राइज़ वाले हमने cupcakes बनाए हैं ना, एक बार कट करके इसके अंदर का सरप्राइज़ चेक करवाती हूँ मैं आपको।
वाओ, आप देख रहे हो कैसे ऊज़ आउट हो रहा है ये chocolate ganache लावा की तरह। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं दिखने में भी और खाने में भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे आपको। आप इस तरह से इन cupcakes को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अच्छा, अब इसके बाद बारी आती है ये जो हमने कटोरी में बनाए थे, ये भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो इनको डीमोल्ड करने के लिए सबसे पहले हमें चाकू से साइड्स को अलग कर लेना है और फिर इसे उल्टा करके निकालेंगे तो cupcake बहुत ईजीली बाहर आ जाएगा। और इसका ये बटर पेपर हटा देंगे और cupcake का टेक्सचर आप देख रहे हैं एकदम परफेक्ट जालीदार टेक्सचर है, बहुत सॉफ्ट और स्पॉन्जी है ये। इसमें चोको चिप्स भी हैं और अंदर से भी इतना सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो अब आपके पास अगर मोल्ड नहीं है तो आप बिना मोल्ड स्टील की कटोरी में भी अपने cupcakes को बना सकते हैं। तो है ना बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।